नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news, मैं हूं आपके साथ मेघा। भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड जीत के बाद अब कुछ विवाद इस पार्टी के साथ जुड़ गए हैं। कुछ विवाद जो पार्टी के अंदर कलह की स्थिति आगे आने वाले वक्त पर पैदा कर सकते हैं, अगर इन्हें थामने का, इन्हें रोकने का कदम अब से नहीं उठाया गया। मौजूदा विवाद जो चल रहा है यहाँ पूर्व केंद्रीय मंत्री maneka gandhi को लेकर है। maneka gandhi अब क्या कदम उठाएंगी? maneka gandhi की राजनीति का अब क्या होगा? एक तरफ मेनका के इस्तीफे को लेकर अफवाहों का बाजार गर्म है, चर्चाओं ने चुनावी सरगर्मी बढ़ा दी है और अब इन सब के बाद चुनाव के साइड इफेक्ट्स के तौर पर भारतीय जनता पार्टी की खेमे में एक यहां पर कली उग गई है maneka gandhi के इस्तीफे की। maneka gandhi जिनके मंत्रालय को स्मृति ईरानी के हाथों सौंप दिया गया और मेनका की झोली अब तक खाली है। हालांकि कहा जा रहा है प्रो टर्म स्पीकर उन्हें बना दिया जाएगा, लेकिन इस रेस में भी यहां मेनका को टक्कर देने वाले कई और नाम हैं जिन पर पार्टी विचार करने के लिए तैयार है। maneka gandhi जिन्होंने अपनों के खिलाफ जाकर भारतीय जनता पार्टी का हाथ थामा, maneka gandhi जिन्होंने दो मिनट नहीं लगाए ये कहने में कि यदि पार्टी मुझे आदेश दे कि अमेठी और रायबरेली जाकर प्रचार करो तो मैं वहां जरूर जाऊंगी, राहुल गांधी के खिलाफ अगर बोलना पड़ा तो बोलूंगी, लेकिन फिलहाल maneka gandhi को ही यहां पर चुप करा दिया है भारतीय जनता पार्टी ने, क्योंकि किसी तरह का कोई मंत्रालय maneka gandhi जैसी दिग्गज नेता को लोकसभा चुनाव 2019 में हासिल हुई जीत के बाद जो कैबिनेट का गठन हुआ है नहीं दिया गया है। maneka gandhi और वरुण गांधी, इन दोनों पर चर्चे एक के बाद एक लगातार हो रहे हैं, चर्चे होने लाजमी भी हैं। बता दें आपको, अक्सर राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की राजनीति को लेकर जब जब इनकी चाची मेनका से सवाल किया गया तो maneka gandhi ने भारतीय जनता पार्टी के सुर में सुर मिलाते हुए कहा कि प्रियंका की आंधी कुछ नहीं कर पाएगी। प्रियंका की आंधी हालांकि भारतीय जनता पार्टी के राज में तिनका तक नहीं हिला पाई, लेकिन प्रियंका की आंधी के सामने अब maneka gandhi फीकी पड़ गई हैं, क्योंकि maneka gandhi की छवि भारतीय जनता पार्टी में जो अब तक थी वो अब जरा सी गायब होती हुई जा रही है, क्योंकि maneka gandhi अब तक केंद्रीय मंत्री थी और अब केंद्र में उनको जगह नहीं मिली है। अब कैबिनेट मिनिस्ट्री में